नमस्कार छात्रों, मैं Nitesh Raghuvanshi my smart Guruji channel पर आपका स्वागत करता हूं। और इस चैनल पर मैं आपको अब पढ़ाने वाला हूं साइंस के सब्जेक्ट्स। फिजिक्स हो, बायोलॉजी हो, केमिस्ट्री हो, सभी सब्जेक्ट्स को हम कवर करेंगे और स्टार्टिंग हम करेंगे बायोलॉजी से। यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे बायोलॉजी के इंट्रोडक्शन की। बायोलॉजी है क्या, एक छोटा सा परिचय हम करेंगे। उसके बाद बायोलॉजी के टॉपिक्स को हम धीरे धीरे कवर करते जाएंगे। डीप से डीप टॉपिक हो, किसी भी प्रकार का टॉपिक हो, हम सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे। सबसे पहले हम यह समझते हैं कि आखिर बायोलॉजी क्या है। तो बायोलॉजी विज्ञान की शाखा है, साइंस है। प्रकृति का जब हम क्रमबद्ध ज्ञान इकट्ठा करते हैं, नॉलेज को गेन करते हैं, तो उसको हम विज्ञान कहते हैं। तो यह है तो विज्ञान, लेकिन यह विज्ञान की वह शाखा है जिसमें हम जीवधारियों का अध्ययन करते हैं, जीवितों का अध्ययन करते हैं। ब्रह्मांड में हम देखें तो एक हमें दिखाई देते हैं निर्जीव और एक सजीव, जिनमें जान होती है, जीवन होता है। तो उस सजीव का हमें अध्ययन करना है, उसकी स्टडी करना है, उसका डिस्कोर्स करना है। तो वह जिस हम ब्रांच में करते हैं साइंस की, उसी को हम जीव विज्ञान या बायोलॉजी कहते हैं। यह हमारी डेफिनेशन हुई एक तरह की। दूसरा है कि जो बायोलॉजी वर्ड है, यह जो टर्म है बायोलॉजी, किसी ने तो पहली बार बायोलॉजी टर्म का यूज़ किया होगा, हमेशा से तो यह टर्म इस यूनिवर्स में थी नहीं। तो बायोलॉजी जो टर्म है उसका सबसे पहले प्रयोग दो साइंटिस्ट के नाम हमें याद रखने हैं, एक है लैमार्क और एक है ट्रेविरेनस। दो साइंटिस्ट के हमें नाम याद रखने हैं जिन्होंने इस टर्म को दिया, बायोलॉजी टर्म को, और वह दो नाम हैं लैमार्क और ट्रेविनेरस। कब किया? 1801 ईस्वी में। यह भी हमें याद रखना है कि ये जो टर्म है बायोलॉजी जीव विज्ञान, इसका किस सन में इन्होंने लैमार्क ने और ट्रेविरेनस ने उपयोग किया? सन 1801 में इन्होंने ये टर्म दी, नामकरण किया इस विज्ञान का। तीसरा पॉइंट, और यह जो टर्म है यदि यह हमें क्लियर है तो बायोलॉजी की हमें डेफिनेशन क्लियर हो जाएगी। यह जो बायोलॉजी शब्द है, जो टर्म है, ये ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। दो ग्रीक शब्द, पहला ग्रीक शब्द है बायोस और दूसरा है लॉगस। जहां पर भी हमें लॉजी मिले, लॉगस मिले, उसका मतलब होता है स्टडी करना, डिस्कोर्स करना, अध्ययन करना हिंदी में हम कहें तो। और यह लॉगस जो वर्ड है ये ग्रीक वर्ड है, हम कहीं भी मिले। दूसरा है वर्ड बायोस। बायो का मतलब ही है लाइफ, जिसमें जीवन है। अब जीवन के क्या क्या गुण होते हैं, पेड़ पौधों में जीवन है, उनमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं जो उनको निर्जीव से अलग करते हैं। जो डेड मटेरियल है यूनिवर्स में उससे अलग है अलाइव मटेरियल।
लाइफ अलग है और लाइफ के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, कुछ गुण होते हैं जिनके बारे में हम अगले वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वह जो गुण है उनके बारे में जो हम चर्चा करने वाले हैं वही तो भिन्न बना रहे हैं निर्जीव से सजीव को। और एक तरह से तो हम कह सकते हैं कि यह जो सजीव है, जो लाइफ है, वह भी उसी डेड मटेरियल से ही तो निकल कर आया है। उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। बायोस का मतलब ही है लाइफ, जीवन। तो जब हम जीवन का अध्ययन करते हैं, डेड को हम इंक्लूड नहीं कर रहे हैं इसमें, अलाइव को इंक्लूड कर रहे हैं, जो जीवित है उसको इंक्लूड कर रहे हैं। तो जब जीवितों का अध्ययन हम करते हैं, फिर चाहे वह बैक्टीरिया हो, वायरस हो, प्रोटोजोआ हो, कोई भी जीव हो, कोई भी मैमल हो, कोई भी रेप्टाइल हो, सांप हो, कछुआ हो, बिच्छू हो, कुछ भी हो, कीट हो, उन सब जीवितों की जो स्टडी हम करते हैं वो बायोलॉजी में ही तो करते हैं। पेड़ पौधे हो, पेड़ पौधे भी जीवित होते हैं। तो बायोलॉजी में ये जो बायोस वर्ड है उसका मतलब होता है लाइफ, और लोगस का मतलब स्टडी। इसका मतलब साफ है कि जब हम जीवन का अध्ययन करते हैं, लाइफ की स्टडी करते हैं, तो उसको हम बायोलॉजी कहते हैं। बायोलॉजी में भी दो ब्रांचेज होती हैं, बॉटनी और जूलॉजी। जूलॉजी जिसमें हम जानवरों के बारे में पढ़ते हैं, जीवों के बारे में पढ़ते हैं, बैक्टीरिया, वायरस या फिर एनिमल्स, मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स। और दूसरा बॉटनी, बॉटनी में हम प्लांट्स के बारे में पढ़ते हैं। आगे आने वाली वीडियोस में हम बायोलॉजी का, अभी तो ये बहुत ही छोटा सा इंट्रोडक्शन है, इसके बाद हम जो जीवित होते हैं उनमें क्या क्या गुण होते हैं, बॉटनी में हमें क्या पढ़ना है, जूलॉजी में क्या पढ़ना है, और बॉटनी के इंट्रोडक्शन से या जूलॉजी के इंट्रोडक्शन से कौन कौन से क्वेश्चंस आते हैं, इन सभी को हम एक क्रम में कवर करेंगे।
तो आने वाली वीडियोस में हम बायोलॉजी के बहुत अच्छे टॉपिक्स को कवर करेंगे, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे, साइंस को पूरा कवर करेंगे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आता है। ये सारे वीडियोस आपको my smart Guruji के यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे इंस्टा की आईडी मिल जाएगी, साथ में मेरे चैनल की भी आईडी मिल जाएगी जहां पर आप जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये सारे वीडियोज़ आपको दोनों ही चैनल पर अवेलेबल हो जाएंगे।